आज हम बात करने वाले ऐसे करेक्टर के बारे में जिसे देखने के वाधर कोई बंदा बोलता है नूबढा, नूबढा साला, अबे बाट है यह बाट कहीं का चिमकानडी कहीं का गुरूप से लातमर इसको क्ए मुझत पदू ने तो इसके बारे में मतलब इसको समझी है यार मतलब मतलब फृफ़े चाही पलेर आएगा मुझे पता नहीं यार एडम को देखने के बाद इन लोग के खुन में क्या दोडने लगता है मतलब एडम को देखके ये लोग कुछ भी बोलते रहते हैं और खुद को अखंड लेजेंड समझते हैं लेकिन ये लोग भूल जाते हैं कि जब भी तुम फिरिफार में नहीं नहीं आते हो जब भी तुम गेम को लॉगिंग करते हो जो थोबड़ातों में देखने को मिलता है ओ एडम का ही होता है ना कि आलोग का बाप आके दिखा जाता है जब भी है अड़ाम बला बंदा हाथ जोर के रिक्वेस्ट करता है कि मेरे साथ एक मैच खेल लो प्लीज मुझे आपके साथ खेलना है तब यह लोग बोलते है अगर इसको खेलना नहीं है तो यह तो अच्छे से भी तो बोल सकते थी भाई अभी मेरा दोस्ताने वाला है मैं आपके साथ बाद में खेलूंगी भाई ऐसे भी बोला जा सकता है लेकिन नहीं इन लोगो तो बेच जती करना है लेकिन जब भी एडम बला बंदा बोलता है यह सब छोड़ो छोड़ो हम लोग रैंक मेंच करते हैं बाती तो होती रहे यालर्की मतलब यहर पहले बंदे के साथ झेलो बंदे को देखो कि प्लस करवाताइक कि मैनस करवाता है लेकिन ने उससे पहले ही हम आच तैगा अगर इस बातों को तुम लोग और इस ठाइपके बंदे के कान में जाके भी बोलोगे न तो यह लोग बोलेगे मतलब यार एलोग एडम का किसी भी हाल में बेच जती करेंगे क्योंकि इसका खांदनी परमपरा जो है जिस एडम के बज़े से तू आज प्रो बन चुका है ना तू उसको इलाथ मार रहा है मतलब यह तो ओई बात हो गया ना जिस थाले पर खाते हो उसी में छेत करते हो इसको छो ऑगर कोई लेड की Grand Master पर है जियां का इस Grand Master पर तो उसका एड़िड तो साथ में आस्मान के ऊपर पर होगा और उपर से सब के उपर टट्टी करेगा उसके साथ साथ एडम बले बंदे ने अगर बोला कि मुझे आपके साथ खेलना है तब वो बोलेगा इसका प्रोफाइल तो देखो नूब है क्या खेलेगा ग्रेंड मस्टर पे अबे ओ चौथी क्लास के चुड़ेल तुम जैसे ग्रेंड मस्टर पेलियर को न एडम चड़ी के पॉकेड में लेके घूमता है भाई और एडम देखके कौन जच करता है कि ये बंदा प्रो है ये नूब है ये बौट है तो है पुलत नहीं बोलता है कि आओयर में जिलन्ज करता हो कस्टम में लेकर हाक के दिखाओ तब चौथी फेल चुरेल बोलता है भाई तेरी क्या आउकात है तब ये लोग आउकात की बात पर आ जाते हैं मतब ये लोग समझते क्या यार मतब 4-5 लाग डायमन खरच करने के बाद आलो गन का स्कीन इतना बेस्ट करेक्टर लेने के बाद कोई प्रोप्लेयर नहीं बन जाता प्रोप्लेयर बनता है तो उसका गेमप्लेस है समझे चौथी फेल चुरेल इतना कुछ होने के बाद जब एडाम जैचे सबको कस्टम में बुलाता है वो भी वन वर्सेस टू में जब सबको कुट्य की मौत मारता है यार निल्बास शुमां उन-लाईना या इसको निकालो पहली फूरसथ में निकाल यहीं नहीं अभी और सुनिए यार शी किस कबला लिया ये किस कबलाते रहती है तो पाहली पुर्सथ में निकाल क्योंकि तुम जैसे ग्रेंड मास्टर वाले लड़कियों को तो एडम चड़ी के जेब में लेके घूमता है तो काईसर बस आज के लिए बस इतने अगर वीडियो अच्छा लगे तो यह लाइक मारो चैनले पर जो लोग भी नहीं है अड़े सब्सक्राइब करो वीडियो कैसे लागा कामेड में जरूर बताना और मैं बताना चाहूंगा गाइस की एडम को जितना हो सके सम्मान करो यह और ठैंक्स फॉर बैज़ुनाइन नाइन जिसने एडम को इतना ज्यादा सम्मान दिलवा और एक बात गाइस अगर आप एडम लेकर खेलते हो तो आप डरना मत अगर आपको कोई नूबड़ा भी बुलाता है तो आप उसको कस्टम में बुलाना अगर आपको खेलना नहीं आता तो इतना जरूर याद रखना कि एडम सब का चड़ी फार सकता है लेकिन एडम का और आपको का चा सबक्राइश तार सकता है